विचार करते हैं तो एक बार पुनः आपका मैं स्वागत करता हूँ इस REVISION क्लास में। Who was the central figure in Ashwamedha rituals इसमें सेंट्रल फिगर कौन था? जल्दी से बताएँगे। हाँ?
Sir Raja.
Raja. Sir Raja.
Sir Raja.
Okay okay राजा कह दिया आप लोगों ने तो मुझे तो मानना ही पड़ेगा भाई राजा, क्योंकि हमारी जो प्रजा है वो बोल रही है राजा तो चलो भाई राजा ही मानते हैं। Next question okay who was the companion of Raja in the battlefield main charioteer Raja और Brahmin. Who was the companion of Raja
Charioteer.
Sir Charioteer.
Sir Charioteer.
हम्म राजा का राजा कैसे हो सकता है? ये भी तो बात है ना। करेक्ट ना? राजा का कंपेनियन राजा कैसे हो सकता है?
Yes, sir.
तो ये तो भाई समझने की बात है। चलिए तो बहुत ही अच्छा कहा आपने। The present name of Rajgriha is Rajgir, Rajgaon, Gaya और Rajkot.
Sir Rajgir.
Sir Rajgir.
Rajgir. Yes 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 जब बोल हाँ चलो Rajgir okay so Rajgir is a correct answer और ये राजगांव गया, ये राज, राजकोट तो आपका गुजरात में है ना?
Sir Rajgir.
और गया तो कहाँ है? गया गया तो गया ही रह गया। मतलब गया कहाँ है? बोध गया। इसका नाम क्या है? बोध गया। इसका नाम पड़ गया बोध गया। ठीक है? तो जहाँ पर भगवान बुद्ध को बोधिसत्व ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और जिस पेड़ के नीचे प्राप्ति हुई थी ज्ञान की, उसका नाम क्या पड़ गया? बोधि वृक्ष। ज्ञान को देने वाला वृक्ष, बोधि वृक्ष हो गया। मतलब जिस की संगत में तो पेड़ केवल ऑक्सीजन का सप्लायर ही नहीं होता है, वो ज्ञान भी देता है। कैसे देता है ज्ञान कि जिस प्रकार उसकी जड़ें चारों तरफ़ फैली होती हैं, गहराई में घुसती हैं तो जितना ही अपने जीवन के अंदर गहराई में आप चलते जाओगे, उतना ही आपके अंदर का विजडम आपका कैरेक्टर ऊपर बढ़ता जाएगा। इस कुछ मैसेज हम ले सकते हैं, डिराइव कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है who were excluded from many rituals किसके ऊपर रिचुअल्स का प्रेशर नहीं था? मतलब वो रिचुअल्स से उनको अलग थलग थे वो, ठीक है? प्रिस्ट थे चैरिटियर्स थे, क्षत्रियाज थे और शूद्राज थे, ठीक है? बोलिए। Who were excluded मतलब अलग थे वो शूद्राज।
Sir Shudra.
Sir Shudra.
Sir Shudra.
हाँ हाँ ठीक है।
Shudra.
Shudra.
हाँ देखो, हर काम हर व्यक्ति के लिए नहीं था। अगर हम कुछ आज के संदर्भ में देखें तो आज हम जिस तरीके से आ, हर डिपार्टमेंट में अलग अलग लोगों को अलग अलग सेना का काम सेना देखती है, डॉक्टर का काम डॉक्टर देखता है, उस सब उस तरह पहले समय में भी ऐसी व्यवस्थाएँ थीं, लेकिन समय के साथ कुछ समाज में कम कमियाँ आने लगती हैं।
और लोग नियमों का दुरुपयोग करते हैं, जैसे कि आज भी कर रहे हैं लोग, और उस वजह से समाज का स्वरूप, मूल स्वभाव समाज का बिगड़ जाता है। And exactly happened in olden time also. And Shudras जो पहले समाज के सेवक हुआ करते थे, वो धीरे धीरे समाज से मार्जिनलाइज्ड हो गए। पॉइंट are getting point? तो वो अब अगर वर्तमान समय में तुलना करें तो ये बहुत ही गलत है, ठीक है।
Yes, sir.
चलिए, वैदिक, लेकिन ये ध्यान में रखना चाहिए बच्चों कि उद्देश्य कभी भी किसी भी सोसाइटी का नियम खराब सोसाइटी बनाने के लिए नहीं बनाए जाते हैं। लोग जो है उनका दुरुपयोग करते हैं, इसलिए वो नियम और नियम को बनाने वाले लोग बदनाम हो जाते हैं। Vedic books were composed by, Vedic books were composed by, पहला है प्रीस्ट, चैरिटियर्स, क्षत्रियाज और शूद्राज। वैदिक book
Sir, please. Sir, please.
Priest, okay, priest मतलब जो पूजा पाठ और ज्ञान विज्ञान, पहले के जो मंदिर थे ना बेटा, वो ज्ञान विज्ञान के बहुत बड़े केंद्र हुआ करते थे।
Sir, please.
वहाँ पर नृत्य, संगीत, कला सबकी शिक्षा दी जाती थी, ठीक है। Are getting point? जैसे आप अगर मेरा वो देखते होगे ना, डीपी देखते हो, तो डीपी का मेरा मैप देखा है आपने, डीपी वाला?
Yes sir.
Yes, sir. Yes, sir.
हाँ, जानते हो जब हमारे यहाँ एक उसमें देखना आप, बौद्धायन करके एक हैं, एक संत थे जो कि साउथ के थे, और वो जब चाइना में मंगोलों का बहुत आक्रमण हुआ ना, तो मंगोल जो बुद्ध थे, जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे, वो सब भागते थे इधर उधर, कहाँ जाएं, कैसे रहें, कैसे सुरक्षित रहें। तब उन्होंने जाके वहाँ पर चाइना गए और वहाँ पर बौद्धों को ना उन्होंने ट्रेनिंग दी, कमांडो ट्रेनिंग। और कमांडो ट्रेनिंग जिसको कहते हैं मार्शल आर्ट जिसको कहते हैं, जिसको हम आज कहते हैं ना कमांडो, कमांडो की ट्रेनिंग में मार्शल आर्ट का बड़ा महत्व होता है। तो वो कमांडो ट्रेनिंग जो है उन्होंने वहाँ दी। आज जिसको कमांडो ट्रेनिंग कहते हो ना, वो भारत की दी, दी हुई चीज़ है, जिसको मार्शल आर्ट। और वो वहाँ पर इसलिए जहाँ पर शाओलिन टेम्पल जिसको कहते हैं ना, वहाँ पर चाइना वगैरह में, तो वहाँ पर ये जो बुद्धिस्ट मॉन्क हैं वो मार्शल आर्ट ट्रेंड होते हैं। खैर चलो, ज़्यादा डिटेल नहीं बात करूँगा, हम वापस आते हैं। तो Vedic books were composed by priest, आपने बिल्कुल सही कहा। नीचे इसके आंसर भी दिए हुए हैं, मैंने आंसर वाला भी पोस्ट किया है ताकि बच्चों को कोई कन्फ्यूजन नहीं, ताकि वो खुद भी पढ़ सकें। The priest divided people into four groups, ठीक है, वो क्या कहलाते थे?
Sir, Varnas. Sir, Varna.
वर्णा। Yes, जैसे आज के समय में
Sir, Varnas.
Varnas.
आ, आज के समय में क्लास वन ऑफिसर होता है, class two, class three, class fourth होते हैं ना, उसी तरह पुराने समय में भी ये वर्ण था, ब्राह्मण, जो क्षत्रियाज, वैश्य और शूद्राज, और समाज को चलाने के लिए सबकी ज़रूरत होती है। लेकिन ये ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी नीच और कोई ऊंच नहीं होता है। आदमी अपने कर्मों से ही आगे बढ़ता है। तो जिसके जैसे कर्म वैसे वो, तो कोई भी काम खराब नहीं होता। हमारे यहाँ पहले किसी भी काम को खराब नहीं कहा जाता था, लेकिन धीरे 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 समाज विकृत होता गया और लोगों के अंदर ऐसी फीलिंग आ गई, और इस वजह से हमारे देश में गरीबी बढ़ी है। गरीबी बढ़ने का मुख्य काम क्या, कारण क्या है कि हम हर काम को करने में अपने आप को आ, मतलब नीचा समझने लगते हैं कि हर काम को सम्मानजनक तरीके से नहीं देखते। ये सोच बदलने की ज़रूरत है, ठीक है। इसलिए मैं कभी कभी कहता हूँ ना कि अगर मुझे कुछ भी काम करने के लिए कह दिया जाए, चाहे सड़क पर झाड़ू लगाने के लिए भी कह दिया जाए ना, तो मैं मोटिवेट करने के लिए ज़रूर ये काम कर लूँगा, मुझे शर्म नहीं आती। स्कूल में डस्ट वो आ, क्लास में उठाने में भी मुझे शर्म नहीं आती है, कुछ भी काम करने, क्योंकि मुझे मेरा काम है बच्चों को मोटिवेट करना, बच्चों को मानसिक रूप से तैयार करना, ताकि बच्चे किसी भी काम में ऐसे सिटीजन पैदा हों जो किसी काम को करने में शर्म महसूस न करें। हर व्यक्ति के प्रति सम्मान की भावना है। चलिए next question, Mahajanapada Vajji had its capital at, बताइए कैपिटल कहाँ?
Sir Vaishali.
चलो चलो वेरी गुड very good, चलो भाई चलो चलो वैशाली, वैशाली कहाँ है कोई बताएगा मुझे?
Sir Vaishali. Sir Vaishali.
वैशाली बिहार में है ना, ठीक है। चलो वैशाली कहाँ है? बिहार, बिहार में कुंडग्राम, हाँ जहाँ पर भगवान महावीर का जन्म हुआ था, कुंडग्राम, वैशाली वही जगह है, ठीक है।
Sir Bihar.
और एक बहुत ही प्राचीन इतिहास था वैशाली की नगर वधू, एक बहुत प्राचीन इतिहास है, वो क्या उपन्यास है, नॉवेल। चलिए next question, who were expected to study and teach the Vedas? Ordinary men, charioteers, Rajas, Brahmin.
Sir Brahmin. Brahmin.
ठीक, वेरी गुड। ब्राह्मण से, ब्राह्मण से मतलब केवल ब्राह्मण नहीं है, ये मत समझना कि जाति से मतलब है।
Brahmin.
ब्राह्मण उस जमाने में जो ज्ञान का संरक्षक था, जो ज्ञान का प्रचार प्रसार करने वाला था, उसको विश्वामित्र जाति की अगर बात करोगे तो वो क्षत्रिय थे, लेकिन उनको ब्रह्मर्षि की उपाधि दी गई थी। और ऐसे बहुत सारे दृष्टांत मिलते हैं जहाँ पर क्षत्रिय हो चाहे दूसरे लोग हों, अगर उन्होंने ज्ञान देने का काम किया है तो उनको ब्रह्मर्षि या इस तरह की उपाधियां दी गई। चलो, who were expected to be farmers, herders and traders? Who, क्या बेटा?
Yeah. Sir Vaishyas.
Vaishyas, Okay very good, ठीक है।
Vaishya.
अकॉर्डिंग टू वैश्य बोला करो, ठीक है ना, वैश्य, वैश्य is a correct word. ये तो अंग्रेजी की वजह से हम ऐसे बोलते हैं, राम को रामा बोलते हैं, this is not correct, है ना। अपने मूल जो वर्ड हैं उनको समझने की ज़रूरत है। या अंग्रेजी, अंग्रेज़ों को हम लोग फॉलो करते करते ना बहुत कुछ बदल चुके हैं, इसलिए हमारी जो समझ है उसके अनुसार हम वैसे ही बोलेंगे। अब आप लोग अंग्रेजी के अनुसार चलना तो उनकी बात मान लेना। चलिए, according to the priest groups were decided on the basis of, according to the priest groups were decided, हाँ, population, region, colour and birth.
Sir, bird. Sir, bird.
हाँ बोलिए, वेरी गुड, बर्थ आपने कहा, सुंदर answer. One special type of pottery found at these sites is known as, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Sir, painted grey ware.
हाँ, P G W, painted grey ware, ठीक है, सुपर।
Sir, painted grey ware.
सिटीजन्स, आंसर ही आ गया ये तो। Citizens of Athens were expected to serve in the politics, army and navy, foreign country, civil society.
Army, Army and Navy.
Army and navy, देखो, और मैं भी, मैं भी दो तीन दिन से मेरे मन में आ रहा था कि भारत को अगर सुरक्षित रखना है ना, तो जितने भी जॉब वाले लोग हैं ना, स्पेशली गवर्नमेंट जॉब वाले ना, इनको कंपलसरी कर दे आर्मी की ट्रेनिंग।
Army and Navy.
मास्टर बनना है एक साल, ठीक है, अगर सिपाही बनना है पाँच साल, ठीक है, ऐसे जॉब के प्रोफाइल के अनुसार उसको कुछ न कुछ ट्रेनिंग आर्मी की देनी चाहिए ताकि आदमी अपना सेल्फ डिफेंस कर सके।